दूसरा सवाल जो था, उस सवाल का काफ़ी मैंने कवर कर लिया फर्स्ट में कि मेरा जो सर्विस है 10 साल से कम है और सुइटेबिलिटी कम रिटेंशन सर्टिफिकेट में unwilling for getting shelter appointment, ऐसे केस है आपका डिसेबिलिटी का कारण से आप परमानेंट लो मेडिकल कैटेगरी में प्लेस किया गया, तो उस समय आपका जो कमांडिंग ऑफिसर है वो आपको शेल्टर अपॉइंटमेंट देते हैं। अगर आप उसे स्वीकार नहीं करते हैं, यानी कि you are unwilling to accept shelter appointment, इस केस में आपको मेडिकली रिलीज़ किया जाता है। और अगर आप मेडिकली रिलीज़ हो रहे हैं तो ये आपका इनवैलिड केस में काउंटेड होगा। पर इस समय आपको pension मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये दो चीज़ों के ऊपर तय होता है। एक टर्मिनोलॉजी जो है disability pension and invalid pension, दो अलग-अलग चीज़ है। Disability pension उसे कहा जाता है जो आपका डिसेबिलिटी का ऊपर तय किया जाता है, कितने परसेंटेज डिसेबिलिटी है उसके ऊपर तय किया जाता है। दूसरा इनवैलिड पेंशन ये है कि आपका सर्विस अगर 15 ईयर्स से कम है, जैसे और है तो 15 ईयर्स, अफसर है तो 20 ईयर्स, आपका जो पेंशनेबल सर्विस है, मिनिमम क्वालिफाइंग सर्विस है, उससे कम सर्विस है और आपका disability not attributable, not aggravated है, तो आपको इनवैलिड पेंशन मिलेगा। ये pension का और एक कंडीशन है, 2020 से पहले ये रूल था कि मिनिमम जो है 10 साल सर्विस होना चाहिए तभी इनवैलिड पेंशन मिलेगा, और 2020 जुलाई के बाद ये कंडीशन आ गया कि 10 साल से कम है तब भी आपको मिलेगा, पर इसमें एक कंडीशन और जुड़ा गया कि आपका जो डिसेबिलिटी है fully incapacitated for civil and military service, ये जो है वर्डिंग उसमें जोड़ा गया। ठीक है, अब क्या है देखिए, जो मान लीजिए आपका जो डिसेबिलिटी है वो एग्रीवेटेड या एट्रीब्यूटेबल दोनों में से एक यस है, या फिर यानी कि आपका डिसेबिलिटी मान लीजिए एग्रीवेटेड है और आपका सर्विस 10 साल से कम है और आप शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट नहीं लेना चाहते हैं, अनविलिंग करके आप घर जाना चाहते हैं, अब उस केस में क्या होगा, आपको disability pension मिलेगा। कितना disability pension मिलेगा? देखिए, disability pension का दो कंपोनेंट होता है, एक है सर्विस एलिमेंट और दूसरा है डिसेबिलिटी एलिमेंट। सर्विस एलिमेंट कितना होता है? Service element is equal to service pension. अगर आप सर्विस pension अभी आप रिटायर होते हैं तो आपको जितना सर्विस pension मिलना था वो है सर्विस एलिमेंट। दूसरा डिसेबिलिटी एलिमेंट क्या है? ये है कि आपका जो डिसेबिलिटी है वो कितने परसेंटेज है उसके ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए आपका जो डिसेबिलिटी है आफ्टर Broadbanding 50% है तो आपको कितना मिलेगा? देखिए इसका बड़ी, इसका जो है वेरी सिंपल सा एक फार्मूला है।
क्या है कि आपका डिसेबिलिटी जो 100 परसेंट अगर है तो आपको कितना मिलेगा? 30 percent of emoluments. Emolument means क्या है कि जितना पे का ऊपर आपका pension बनता है, यानी कि basic pay, military service pay, group X pay and class pay. Pension का जो एलिमेंट है उसका 30 percent is equal to 100 percent pension. तो आपका केस में कितना होगा? इसका आधा होगा, यानी कि फिफ्टीन, पंद्रह percent, fifteen percent of your emoluments. ये हो गया आपका disability pension. तो इस केस में क्या होगा, आपको दोनों ही मिलेगा, आपका सर्विस एलिमेंट भी मिलेगा और डिसेबिलिटी एलिमेंट भी आपको मिलेगा, दोनों ही एलिमेंट आपको। उम्मीद है कि आपका जो सवाल था वो क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई सवाल है, कोई आपको और भी कुछ जानना है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, जितना हो सकेगा इसको क्लैरिफाई करने के लिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।